नमस्कार मित्रों, मैं राजेंद्र कुमावत आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Ujjwal classes पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही important topic numerical analysis finite difference equation की। ये वीडियो बहुत ही यूजफुल होने वाला है क्योंकि सेकंड ग्रेड में हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन दोस्तों इसमें से आने वाला है। परिमित अंतर समीकरण होती क्या है और उसका सॉल्यूशन कैसे निकाला जाता है। आप लोगों ने देखा होगा सेकेंड ग्रेड में जो बुक चलती है डिफरेंशियल इक्वेशन, अवकलन समीकरण, सेकेंड ईयर की जो बुक है दोस्तों, और उसमें से लगभग तीन चार क्वेश्चन आते हैं। तो उसी टाइप का ये क्वेश्चन है, यदि वो क्वेश्चन अपना हो रहा है तो ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। परिमित अंतर समीकरण का सॉल्यूशन कैसे ज्ञात करते हैं वो का वही तरीका है, सी एफ कैसे निकलेगी, पी आई कैसे निकलेगा और वही कंप्लीट सॉल्यूशन होगा C F plus P I. तो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक परिमित अंतर समीकरण की सी एफ कैसे निकलती है और पी आई कैसे निकलती है दोस्तों। तो चलिए अपने साथ वीडियो देखते हैं, आनंद लीजिए वीडियो का। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। अंतर समीकरण होती क्या है? तो दोस्तों आपने ये देखा होगा जब numerical analysis पढ़ी होगी तो उसमें ई ऑपरेटर आया होगा। ई ऑपरेटर किस तरीके से काम करता था, एफ एक्स, तो यहाँ पे एफ एक्स प्लस एच आ जाता था। ई स्क्वायर होता था तो यहाँ पे F x plus two h बन जाता था। इस प्रकार से आया था। इसी प्रकार से डेल ऑपरेटर आया था, नेबला ऑपरेटर आया था। तो आपने ये सभी ऑपरेटर देखे होंगे वहाँ पे। जो डेल ऑपरेटर है ना, डेल और ई में एक रिलेशन भी था, ई इक्वल टू क्या था दोस्तों, वन प्लस डेल था। तो ये जो रिलेशन है आपको काम में आने वाले हैं इस टॉपिक के अंदर। तो हम सबसे पहले बात करेंगे कि अंतर समीकरण क्या होती है। तो Difference equation, तो an equation involving difference operator is called a difference equation. यानी कि एक समीकरण जिसके अंदर डेल ऑपरेटर आए या नेबला ऑपरेटर आए या ई ऑपरेटर आए, यदि ये तीनों ऑपरेटरों में से कोई एक ऑपरेटर इन्वॉल्व होता है उसमें, तो वही समीकरण अंतर समीकरण कहलाती है दोस्तों। बिल्कुल भी नहीं घबराना है। यदि आपको अवकलन समीकरण आती है, डिफरेंशियल इक्वेशन आती है, बीएससी सेकेंड ईयर की जो बुक है वो आती है, तो डेफिनेट आपका ये क्वेश्चन सही होने वाला है दोस्तों। आपको कुछ फार्मूलेज हैं वो याद करने पड़ेंगे, कुछ सूत्र याद करने पड़ेंगे, पूरक हल कैसे ज्ञात करते हैं, विशिष्ट समाकलन कैसे ज्ञात करते हैं दोस्तों। तो परिभाषा बिल्कुल क्लियर है। एक ऐसी समीकरण जिसमें अंतर ऑपरेटर यानी कि डेल, नेबला और ई आता है तो वो अंतर समीकरण कहलाती है। एग्जाम्पल के तौर पे हम दोस्तों ये ले सकते हैं E Y N equal to Y N plus one हो गया।
वाई एन प्लस वन हो गया। तो आप यहाँ पे एच इक्वल टू वन समझना इन समीकरणों में। डेल के रूप में हम ऐसे लिख सकते हैं, डेल फॉर्म में देखो del square y n minus six del y n plus five y n. तो ये दोस्तों जो ये डेल जो आ रहा है ना, तो इसको ई में बदला जा सकता है। जैसे ये समीकरण है ना, तो आप यहाँ पे डेल की जगह अभी मैंने बताया e equal to one plus del होता है, तो दोस्तों डेल बराबर क्या आया, this implies e minus one आया। तो यहाँ पे डेल की जगह हम ई माइनस वन करके इसको ई में बदल के फिर सोल्व ज्ञात सॉल्यूशन ज्ञात कर सकते हैं दोस्तों। तो अलग अलग कैसे जब भी हम पूरक हल ज्ञात करेंगे किसी अंतर समीकरण का तो ई की फॉर्म में लिखना ज़रूरी होता है। इसलिए मैं बता रहा हूँ कि जब डेल की फॉर्म में आ जाए और आपसे पूरक हल पूछे तो पहले डेल को ई में बदलना पड़ेगा दोस्तों। देखो अगली जो है वो ई की फॉर्म में ही है। ई फॉर्म में e square y n minus e y n plus six y n है, और ये है इंटरेटिव फॉर्म में, यानी कि इसको ई की फॉर्म में बदला जा सकता है। Y n plus two plus five y n plus one minus six y n equal to n square. तो ये इंटरेटिव फॉर्म में है दोस्तों। वाई एन प्लस टू, तो इसको ई स्क्वायर वाई एन लिखा जा सकता है, इसको ई वाई एन लिखा जा सकता है, और ये माइनस सिक्स वाई एन ऐसे कैसे आ जाएगा। तो दोस्तों हम इसको ऐसे चेंज कर सकते हैं, e square y n plus five e one e की power one y n minus six y n equal to n square. अब हम बात करेंगे कि इसकी कोटि क्या होगी और घात क्या होगी। तो दोस्तों हमारे जो सिलेबस में है वो घात एक वाले अंतर समीकरण है और कोटि इनकी कितनी भी हो सकती है दोस्तों। तो देखो कोटि क्या होती है, ऑर्डर ऑफ difference equation, तो maximum power of e is called degree. तो यहाँ पे जो दोस्तों ई की जो अधिकतम पावर होती है ना, वही इसकी क्या कहलाती है, ऑर्डर कहलाती है, कोटि कहलाती है। और ई की पावर जैसे यहाँ पे दो है दोस्तों, तो इसके ऊपर कितनी पावर है वो क्या कहलाएगी, घात। ई स्क्वायर के ऊपर कितनी पावर है वो क्या हो जाएगी, घात। तो यहाँ पे घात तो हम एक ही की बात करेंगे, केवल अपने सिलेबस में एक घात के ही है दोस्तों, तो आपको घबराने की बात नहीं है, यानी कि अपने सिलेबस में रैखिक अंतर समीकरण ही है। तो कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है निम्न में से रैखिक अंतर समीकरण नहीं है, तो रैखिक अंतर समीकरण होता है ना दोस्तों, उसमें वाई एन वाली जो टर्म्स होती है ना, y n plus one, y n या वाई एन प्लस टू, ये मल्टीपल में कभी भी नहीं आती है रैखिक में। आपको याद रखना है कोई भी अंतर समीकरण है और उसमें इस टाइप से आ गया e y n into e square y n plus one, इस टाइप से आ गया, यानी कि मल्टीपल में वाई के पद आएंगे ही नहीं, किसमें, रैखिक अंतर समीकरण में। तो आपको याद रखना है कोई समीकरण रैखिक अंतर समीकरण नहीं होगी यदि उसमें वाई एन की फॉर्म मल्टीपल में आ जाए दोस्तों।
अब हम बात करेंगे जो अंतर समीकरण है उसका सॉल्यूशन कैसे ज्ञात करेंगे। जैसे आपने देखा था कि अचर गुणांकों वाली रैखिक अवकलन समीकरण, तो यहाँ पे हम बात करेंगे अचर गुणांकों वाली अंतर समीकरण। A linear difference equation with constant coefficient is of the form. कौन सी फॉर्म में होगी वो, यहाँ पे बात कर लेते हैं। अचर गुणांकों वाली जो अंतर समीकरण है उसका फॉर्मेट ये आएगा दोस्तों। कौन सा फॉर्मेट आएगा देखो, A zero y n plus r plus a one y n plus r minus one plus a two y n plus r minus two plus dot dot a n y n. तो इसको एक ही फॉर्म में ऐसे बदला जा सकता है दोस्तों। ए जीरो ऐसे की ऐसे, एन प्लस are है तो ई की पावर आर वाई एन कर लेंगे, ए वन ऐसे की ऐसे, आर माइनस वन ई की पावर लगा लेंगे, यहाँ पे वाई एन ऐसे की ऐसे, यानी कि एन प्लस है ना वो ई की पावर में चला जाएगा दोस्तों। ए टू ई की power r minus two y n हो गया, प्लस डॉट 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 यहाँ पे ए एन वाई एन हो गया, इक्वल टू एफ एन हो गया दोस्तों। समझ में आ रहा होगा दोस्तों इतना तो। अब जो है वाई एन कॉमन आ जाएगा तो यहाँ पे क्या बचेगा, ए जीरो ई की पावर are, A one e की पावर are minus one, फिर प्लस ए टू ई की पावर are minus two, फिर प्लस डॉट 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 यहाँ पे क्या बचा ए एन, इंटू में क्या आ गया दोस्तों वाई एन, इक्वल टू में क्या चल रहा है एफ एन। तो ये तो ई का फंक्शन बन गया, ई का फंक्शन बना तो मैं इसको फाई ई लिख सकता हूँ दोस्तों। क्या लिख सकता हूँ, फाई ई, और यहाँ पे इंटू में वाई एन आया और यहाँ पे एफ एन आया। तो ये अपने क्या है, एक अंतर समीकरण है। यहाँ पे जब एफ एन इक्वल टू क्या होगा, जीरो होगा, तो इस स्थिति में अपने पास क्या आ जाएगा दोस्तों, phi E y n equal to zero आ जाएगा। तो ये पूरक पूरक समीकरण कहलाएगी इसकी। जब आपने देखा था F d y equal to q x, तो ये q x equal to zero होता है, उस स्थिति में अपने को विशिष्ट समाकलन ज्ञात ही नहीं करना पड़ता है, केवल जो सी एफ होता है वही हल होता है। तो हम बात करेंगे जो ये अंतर समीकरण आ रही है ना दोस्तों, ये वाली जो अंतर समीकरण आ रही है अपनी phi E y n equal to f n, इसका व्यापक हल क्या होगा, कैसे निकलेगा। तो कंप्लीट सॉल्यूशन क्या होता है, C dot F plus P I. तो आज के वीडियो में हम केवल बात करेंगे कि सी एफ कैसे निकलता है। सी एफ निकालने के लिए दोस्तों F n equal to zero मानना पड़ता है, एफ एन इक्वल टू क्या करना पड़ता है, जीरो मानना पड़ता है। फिर आपको उसी तरीके से सहायक समीकरण लिखनी पड़ेगी। सहायक समीकरण कैसे लिखी जाएगी इसकी, तो इसकी सहायक समीकरण दोस्तों मैं बता दूं आपको कैसे लिखी जाएगी। देखो जैसे अभी ये क्वेश्चन आया था अपने पास, ये वाला Y n plus two plus five y n minus six y n equal to n square. तो इसकी सहायक समीकरण इसकी मदद से बनेगी। यहाँ पे टू आया, यहाँ पे वन आया, यहाँ पे वाई एन आया, जहाँ टू आया वहाँ ई स्क्वायर हो गया, यहाँ पे प्लस फाइव ई हो गया, माइनस ये क्या हो गया सिक्स हो गया, इक्वल टू में क्या कर लेंगे दोस्तों, जीरो कर लेंगे। यही इसकी सहायक समीकरण है, यानी कि ई की फॉर्म में बदलेंगे, राइट साइड को जीरो कर लेंगे तो ई का जो अपने पास एक समीकरण आएगा ई ई के पदों में, तो वही क्या होगा, सहायक समीकरण होगा। तो दोस्तों हम चालू करते हैं कि इसका जो पूरक फंक्शन आएगा उसका हल आएगा, पूरक हल आएगा वो क्या होगा, किस तरीके से निकलेगा। तो देखो सहायक समीकरण लिखेंगे दोस्तों, सहायक समीकरण लिखे उसका सॉल्यूशन निकाल लेंगे। जैसे यहाँ पे हमने बात की, यहाँ पे हम बात करें कि देखो दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं phi E y n equal to f n, ये क्या है, अपनी अंतर समीकरण है। ये क्या है दोस्तों, अंतर समीकरण है। तो rules for finding the complementary function, पूरक हल ज्ञात करने के जो नियम है वो देखने वाले हैं। जब भी पूरक फलन आप ज्ञात कर रहे हो तो इसमें ये क्या हो जाएगा दोस्तों, जीरो। तो यहाँ पे आपके पास पहली स्टेप में phi E y n equal to zero कर लोगे, ठीक है। स्टेप फर्स्ट में क्या कर लोगे आप, phi E y n equal to zero. फिर आपको सहायक समीकरण लिखनी है ए ई एक्सिलरी इक्वेशन, जो क्या होगी, ये वाली सहायक समीकरण क्या होगी, phi E equal to zero, यही आपकी सहायक समीकरण है। कल्पना कर लिया आपने, मान लो कि ये phi E equal to zero, तो यहाँ पे फाई ई इस प्रकार से आ जाए, e square minus two e plus one equal to zero, यह आ गया। तो यहाँ पे अब आपको इसका क्या करना पड़ेगा, रूट ज्ञात करना पड़ेगा। तो इसका रूट क्या है दोस्तों, वन और वन आ गया। इसका रूट क्या आया, वन और वन आ गया। इसके गुणनखंड किए तो ई माइनस वन का होल स्क्वायर, तो वन और वन आ गए दोस्तों। तो ये ई की जो वैल्यू आ रही है ना, ये इक्वल भी आ सकती है, अनइक्वल भी आ सकती है, कॉम्प्लेक्स में भी आ सकती है। तो अलग अलग जो आएगी उसी प्रकार से पूरक फलन डिफाइन करेंगे, जैसे कि हमने अवकलन समीकरण में किया था। तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि जो फाई ई है अपना, फाई ई यानी कि ये जो स्टेप फर्स्ट में phi E y n equal to zero आया और उसकी सहायक समीकरण आपने लिखी phi E equal to zero, और इसके सॉल्यूशन आपने ज्ञात किए, फाई ई के अलग अलग मान ज्ञात किए। तो यहाँ पे इसके जो रूट आ रहे हैं पहले केस में, पहले केस में जो रूट आ रहे हैं वो लेमड़ा वन और लेमड़ा टू are equal और डिस्कनेक्ट, यानी कि अलग अलग है और रियल है।
Lambda one lambda two are real and distinct, वास्तविक एवं भिन्न भिन्न मूल आ गए। तो वास्तविक एवं भिन्न भिन्न मूल आ गए, उस स्थिति में इसका सी एफ बनेगा दोस्तों सी वन लेमडा वन की power n plus c two lambda two की पावर एन। अब कन्फ्यूजन ये हो कि इसके दो ही मूल आए तो ज़्यादा भी आ सकते हैं मूल। तो जैसे मान लो कि phi e equal to zero के मूल आ गए, ई इक्वल टू आपके पास आ गए दो तीन चार और पाँच आ गए साहब। तो सी एफ क्या बनेगी दोस्तों, सी वन टू की power n plus c two three की power n plus c three four की power n plus c four five की पावर एन। इस प्रकार से ये सी एफ बन जाएगी जब मूल भिन्न भिन्न आते हैं तो। ठीक है दोस्तों। अब दूसरी बात आती है कि मूल अलग अलग आए, सॉरी इक्वल आ जाए, लेमडा वन और लेमडा टू क्या है दोनों इक्वल आ जाए। जैसे हम बात करें दोस्तों इस प्रकार से आ जाए। दूसरा है केस है यदि दो मूल बराबर आ जाए, lambda one equal to lambda two equal to lambda, जैसे phi e equal to zero और आपने सोल्व किया इसको तो ई की वैल्यू आ गई दोस्तों आपके पास दो और दो, दोनों ही समान आ गई। तो इस स्थिति में जो इसका सी एफ बनता है ना वो क्या बनता है, c one plus c two n into two की पावर एन। इसी प्रकार से जैसे आपके पास मान लो कि तीन मूल इक्वल आ जाए, दो दो दो, ऐसे तीन बार आ गया ये ई का मान दो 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 दो, तो इस स्थिति में c one plus c two n plus c three n square हो जाएगा और इंटू लगा के टू की पावर एन कर देंगे। चार बार आ जाए इसी प्रकार से इक्वल इक्वल देखो, या ऐसे आ गया दो दो, ये दो इक्वल आ गए, फिर तीन तीन ये भी इक्वल आ गए दो, तो इसको कैसे लिखेंगे, c one plus c two n into two की पावर एन, फिर प्लस यहाँ पे तीसरा कांस्टेंट आ जाएगा सी थ्री और सी फोर के साथ फिर एन, यहाँ पे थ्री की पावर एन, इस प्रकार से लिख सकते हैं दोस्तों। तो आपको याद रखना है, यहाँ पे मैं बता रहा हूँ दोस्तों आपको लेमडा वन और लेमडा टू are real है और इक्वल है, यानी कि lambda one equal to lambda two बराबर लेमडा। तो सी एफ क्या बनेगा, c one plus c two into में एन डाल देंगे, लेमडा की पावर एन कर देंगे। देखो साइड में मैंने समझाया c lambda one lambda two lambda three equal to lambda, तीन मूल इक्वल आ गए तो c one plus c two n plus c three n square into lambda की पावर एन आ जाएगा दोस्तों। अब हम बात करने वाले कॉम्प्लेक्स में, यदि फाई ई जो अपना जो अंतर समीकरण है दोस्तों, अपना जो अंतर समीकरण है फाई ई, ये वाला फाई ई, और इसको सोल्व किया और आपके ई की वैल्यू क्या आ जाए, alpha plus minus iota beta आ जाए, तो उस स्थिति में इसका सॉल्यूशन क्या होगा दोस्तों। ई की वैल्यू क्या आ जाए, alpha plus minus iota beta आ जाए, तो इसका सॉल्यूशन क्या होगा। यहाँ पे मैंने डिफाइन किया है लेमडा वन की वैल्यू क्या आ गई दोस्तों, alpha plus alpha plus iota beta और अल्फा माइनस आयोटा बीटा, ये तो पेयर के रूप में आते हैं, जोड़े के रूप में आते हैं। तो इस स्थिति में सी एफ क्या बनता है, आर की power n plus c one cos n theta plus c two sine n theta. यहाँ पे आर क्या होता है, जो कॉम्प्लेक्स नंबर आया है उसका मापांक है, और थीटा क्या है, कॉम्प्लेक्स नंबर का कोणांक होता है दोस्तों। ठीक है, इसके बाद में हम बात करेंगे कि कॉम्प्लेक्स रूट इक्वल आ जाए, तो कॉम्प्लेक्स रूट इक्वल आ जाए, आप स्क्रीनशॉट लेते रहना दोस्तों, नोट्स बना लेना, एक क्वेश्चन फिक्स है, हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन आएगा दोस्तों। आगे बात करते हैं, यदि हम ये कॉम्प्लेक्स रूट फाइंड करें और वो इक्वल आ जाए, जैसे अभी आया था लेमड़ा वन बराबर lambda two equal to lambda आया था, उसी प्रकार से यहाँ पे आ जाए दोस्तों, यदि alpha one plus minus iota beta one बराबर alpha two plus minus iota beta two, ये दोनों वैल्यू किसके बराबर है, alpha plus minus iota beta, ये दो बार आ गया ये रूट। तो वही तरीका है, आर की power n c one cos n theta plus c two sine n theta bracket off plus, यहाँ पे अब क्या आ जाएगा, इनटू में एन आ जाएगा दोस्तों, क्या आ जाएगा, इनटू में एन आर की पावर एन, फिर आगे वाले ऐसे ही c three cos n theta plus c four sine n theta लिख देंगे। यहाँ पे आर का मान क्या होगा दोस्तों, r square plus beta square, वही मापांक, और यहाँ पे ये थीटा क्या है, कोणांक इस कॉम्प्लेक्स नंबर का। दोस्तों अब हम क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन सोल्व कैसे करेंगे। रूल यही है पूरक हल ज्ञात करने के, केवल यही चार रूल हैं। यदि मूल इक्वल आते हैं, मूल अनइक्वल आते हैं, कॉम्प्लेक्स में आते हैं, जैसा कि आपने अवकलन समीकरण में पढ़ा था, उसी प्रकार से इसके ये तीन चार नियम हैं। तो यहाँ पे जैसे ये क्वेश्चन है दो हज़ार तेरह में आया हुआ है सेकंड ग्रेड में, u n plus three minus two u n plus two minus five u n plus one plus six u n equal to zero का कंप्लीट सॉल्यूशन क्या होगा। तो यहाँ पे बहुत खुशखबरी की बात तो ये है, खुशी की बात तो ये है कि एफ एन इक्वल टू पहले से ही जीरो है, तो इसमें विशिष्ट हल तो निकालना ही नहीं पड़ेगा, जो सी एफ होगा वही इसका व्यापक हल हो जाएगा, यानी कि यू एन बराबर आ जाएगा। तो पहले हम एक्सिलरी इक्वेशन लिखेंगे दोस्तों, इसकी सहायक समीकरण लिखेंगे। देखो U N plus three तो ये ई क्यूब बन गया, माइनस यहाँ पे माइनस है दोस्तों, है ना, ये माइनस टू ऐसे कि ऐसे u n plus two है ई स्क्वायर बन गया, माइनस फाइव ई बन गया, और यहाँ पे ये सिक्स और इंटू में यू एन आएगा, तो हम यू एन को इक्वल टू में क्या करेंगे, केवल ई वाले पद ही तो लेते हैं, तो इक्वल टू में जीरो लगाएंगे, ई ई वाले ले लेंगे, है ना। तो ये सहायक समीकरण है। अब सहायक समीकरण का दोस्तों आप क्या करोगे, गुणनखंड कर लोगे। गुणनखंड किया आपने, e cube minus e cube minus two e square minus five e plus six equal to zero के गुणनखंड आए e minus one, e plus two और ई माइनस थ्री। गुणनखंड सभी को करना आता है, तो अपने पास वैल्यू आ गई वन माइनस टू और थ्री। तो देखो तीनों मूल अलग अलग है, तो सी एफ क्या बन जाएगी, सी वन वन की power n plus c two minus two की power n plus c three three की पावर एन, इस प्रकार से बन जाएगी। दोस्तों अगला एक और मैं आपको सोल्व करके बता रहा हूँ, ये ई की फॉर्म में ही है, आपको सहायक समीकरण यहाँ से देख के ऐसे कैसे लिख लेनी है। E cube minus eight e square plus इक्कीस यानी twenty one e minus eighteen y n equal to zero. तो यहाँ पे सहायक समीकरण तो यही बन गई दोस्तों। इसके गुणनखंड कर लिए e minus two e minus three e minus three equal to zero, तो टू और थ्री और थ्री आया, ठीक है। तो यहाँ पे दो मूल इक्वल आ गए, तो सी वन टू की power n plus c two three की पावर एन, यहाँ पे एन इंटू थ्री की पावर एन, यानी कि हम इस तरीके से हम समझ सकते हैं। ये ये है सी वन ऐसे कैसे, ये जो अनइक्वल था टू की पावर एन, ये दो इक्वल आ गए, तो ये c two plus c three n कर लेंगे और इंटू में थ्री की पावर एन कर देंगे दोस्तों। तो ये इसका क्या हो गया, सी एफ आ गया, और जो सी एफ है वही इसका क्या होगा, कंप्लीट सॉल्यूशन होगा। तो वाई एन बराबर ये आ गया, क्योंकि इसमें f n equal to zero है। दोस्तों आज के वीडियो में केवल हम इतनी बात करने वाले हैं, पूरक हल कैसे ज्ञात करते हैं। अगले वीडियो में हम लेके आएंगे कि विशिष्ट समाकलन कैसे ज्ञात करेंगे। जब अपने पास समीकरण phi e y n equal to f n आएगा तो उस स्थिति में आपको पी आई भी ज्ञात करना पड़ेगा। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों, और अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। धन्यवाद।